आज की कहानी शुरू करने से पहले आप सबका पुनः तहे दिल से अभिवादन, अनोखे अंदाज से बयां की जा रही कहानियों के इस अद्भुत मंच पर। आज की कहानी है Sher, Siyaar और Oont की। एक jungle में एक Sher, Siyaar और तेंदुआ मिलकर रहा करते थे। एक दिन उन्हें jungle में एक ऊंट घूमता हुआ मिल गया। ऊंट उन्हें देखकर भयभीत हो गया। Sher ने उस पर दया की और कहा, डरो मत मेरे दोस्त, आज से मैं तुम्हें अभयदान देता हूं। तुम यहां हमारे साथ हमारी सुरक्षा में प्रसन्नता पूर्वक निवास कर सकते हो। यहां घास भी खूब है, तुम्हें भोजन की कमी नहीं होगी। ऊंट बहुत खुश हुआ और तीनों दोस्तों के साथ रहने लगा। उसके दिन अच्छे कट रहे थे। अच्छा, इसी बीच क्या हुआ कि Sher की भिड़ंत jungle में एक धूर्त आवारा हाथी से हो गई। हाथी ने Sher को बुरी तरह घायल कर दिया और Sher बहुत कमजोर हो गया। वो अपने लिए या अन्य जानवरों के लिए शिकार नहीं कर सकता था जो उसकी सेवा कर रहे थे। तेंदुआ और Siyaar हर रोज अपने मालिक Sher के लिए भोजन का शिकार कर रहे थे, लेकिन एक दिन ऐसा भी आया जब उन्हें शिकार करने के लिए कुछ भी नहीं बचा। वे Sher के पास गए और उसे समझाया, मास्टर, हमने लगभग हर जगह खोज की है, लेकिन कहीं भी कोई भी जानवर शिकार के लिए नहीं बचा है। क्यों ना हम ऊंट को मारकर खा लें? यह सुनकर Sher नाराज हो गया और बोला, क्या तुम लोग भूल गए मैंने ऊंट को अभयदान दिया है, उसे सुरक्षा की गारंटी दी है। Siyaar ने उत्तर दिया, मेरे मालिक, उसे मारने की कोई जरूरत नहीं है। अगर वो खुद अपने आप को आपकी भूख मिटाने के लिए हाजिर होता है तो क्या आप तब भी स्वीकार नहीं करेंगे? सोच लीजिए, फिर आप भी नहीं बच पाएंगे और हम सभी आपके साथ मर जाएंगे। ये तो और भी बुरा होगा, Sher ने कहा। ठीक है, अगर ऊंट खुद को मेरे सामने समर्पित करता है तो मैं उसे भोजन के लिए नहीं मारूंगा, लेकिन उसे स्वयं मेरे पास आना होगा, मेरा भोजन बनकर। Siyaar मुस्कुराया, क्योंकि वो तो पहले से ही एक योजना बना चुका था। उसने अपने सभी करीबी दोस्तों को एक साथ बुलाया और बोला, दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से हमारे मालिक के लिए भोजन नहीं है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो भूख से मर सकते हैं। मेरा मानना है कि हमें एक एक करके खुद को भोजन के रूप में पेश करना चाहिए। सभी जानवर सहमत हो गए और Sher के पास आए। सबसे पहले तेंदुए ने कहा, हे स्वामी, कृपया मुझे मारकर भोजन के रूप में ग्रहण कीजिए, इस तरह आप सभी बच जाएंगे। Sher आश्चर्यचकित सा था और बोला, तुम मेरे परिवार का एक हिस्सा हो भाई, मैं इस तरह की बात कैसे सोच सकता हूं?
अब Siyaar की बारी थी, उसने भी तेंदुए के समान ही प्रस्ताव रखा, जिसे Sher ने अस्वीकार कर दिया। अंत में Oont की बारी आई। जब Sher ने अपने किसी भी समर्पित सेवक को नहीं मारा तो फिर वो मुझे क्यों मारेगा? यही सोचकर उसने भी अपने आप को Sher के सम्मुख भोजन के रूप में समर्पित किया। जैसे ही Oont ने खुद को अर्पित किया, तत्काल सभी जानवरों ने उसी समय उस पर कूदकर उसे मार डाला। कहानी खत्म। देखें क्या सीखा हमने panchtantra की इस कहानी से। जब आप दुष्ट लोगों की संगत में हो तो हमेशा सावधानी बरतें, सतर्क रहें, उनके मधुर वचनों से बचें। कभी भी उन लोगों पर भरोसा न करें जो आम तौर पर लोगों को सत्ता के घेरे में लाने का प्रयास करते हैं, सब्ज बाग दिखाकर। कभी भी किसी पर आंख मूंद कर भरोसा मत करिए। अगली बार एक और कहानी, एक और सीख। और हां, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य करें, नई कहानियों के ऑटोमेटिक अलर्ट्स के लिए।